हे गास मैं मोनिका सिंग आज आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आई हूँ मैं अपनी इस वीडियो में आप लोगों को बटाने वाली हूँ कि कैसे हम MS Office Professional Plus 2013 को एक्टिवेट कर सकते है मेरा MS Office अल्रेटी एक्टिवेटेड है जैसे कि आप यहां पर फाइल में जाकर अकाउंट में जाकर यहां देख सकते हैं यहां पर जिनका एक्टिवेटेड नहीं होगा यहां लिखा होगा तो मेरा अल्रेडी एक्टिवेट हो चुक्ता लेगिन फिर भी मैं आप लोगों को बटाने वाली हूँ जब यहां एक्टिवेशन रिक्वाइड लिखा होगा तो आप लोग कैसे इसको एक्टिवेट कर सकते हैं इसके लिए इसके लिए आपको में प्रोक्रोसेस करने वाली हूँ आपको बस फालो करना है श Netzete शे पहले आप इस प्रोसेस को करना के से पहले आप अपना आन्टि लास कुछ टाम कले कुछ टाइम के लिए आप लोगों के एक फाइल डाउनलोड करना पड़ेगा इसका नाम है Microsoft Toolkit 2.5.3 यह फाइल में और डाउनलोड कर चुकी हूं यह फाइल का डाउनलोड लिंक में डेस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इसे अब डाउनलोड करूंगी और आप यहां देख सकते हैं एक विंडो ओपेन हो गया है यहां आप देख सकते हैं डो आप्शन दिया हुआ है यह टूलकिट के लिए है और विंडो тобंवर टूलकिट के लिए रहा ध्यान रखें यह, μέई माईक्रोसफ्ट टूलकित से आप विंडोस अक्टिवेट कर सकते हैं मुझा भी विंडोस अक्तिवेट नहीं करना है मैं आप लोगों बटाने वाली हूँ कि कैसे office को activate करना है हमेस office को सो मैं इस icon पे click करूंगी आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है option uninstall office मुझे uninstall नहीं activate करना है सो मैं uninstall में नहीं जाओंगी I will click go here activation यहाँ पे product keys यहाँ product keys में पहले आप यहाँ से लेक्ट कर लिए 2013 यहाँ आपको जाने जर्ड़र्ट नहीं है यह पहले यहाँ हो जाएगा activation यहाँ पर eject activator में आप click करिएगा यहाँ देख सकते हैं यह activation चल रहा है यहाँ आप देख सकते हैं इंस्टॉलिंग एनी मैचिंग होर्यम की attempting to activate microsoft office attempting to activate office pro plus kms client production activation successful इसका यह last line का meaning यह है कि मेरा product activate हो गया है successfully अब मुझे कुछ नहीं इसे close कर डूँगी मैं यहाँ पर आएगा इसे भी close कर रही है यहाँ जब आएगा तो यहाँ पर आपका जिस तरह से मेरा लिखा हुए product activated आपका भी यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा आप यह चेक आप मैं यहाँ powerpoint खोल के कर रही हूँ आप MS Office के word में जाकर भी check कर सकते हैं वहाँ भी ऐसे लिख देगा Excel में जाकर चेक कर सकते है, Access में जाकर चेक कर सकते हैं So product activated और यह product आपका activate 1,2,3,4 या 30 days यह सब के लिए नहीं बलकि lifetime के लिए हो चुका है So just enjoy after activating this Office So, देखा आपने कितना simple process है, आपको simply एक software डाउनलोड करना होगा और उस software को आप संभाल के रखिए क्योंकि आगे और भी विंडो से कभी भी जगरण पर सकते उस software का या by mistakenly आपका MS Office PC deactivate हो गया या गल्ती से format मानने के बाद PC को या पुछ अरट करा इनके So, यह toolkit बहुत काम आएगा So, उसे आप संभाल कर रखिएगा So, आप देख सकते हैं कैसे मैंने MS Office को यह की हूँ मैं मतलब अक्तिवेट की हूँ product की So, this is all for today So, please subscribe and like my channel if you liked it And, hope कि आप लोगों को अच्छा लगा हूँ मेरा वीडियो And, please do subscribe and like my video And, do view also मेरे वीडियो डेखिये, like करिये, subscribe करिये And, खुछ रहिये So, मैं बहुत जल अपना next video भी लेकर आ रही हूँ तब तक की लिए Thank you And, bye-bye